नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS basic physics में। आज के इस वीडियो में हम कक्षा 12 और कक्षा 10 दोनों में एक Topic है लेन्स की क्षमता, लेन्स की शक्ति, इसका अध्ययन करने वाले हैं। ये कक्षा 12 में जो नौवां चैप्टर है किरण प्रकाशिकी एवं प्रकाशिकी यंत्र, उसमें है। देखिए इस वीडियो में हम लेन्स की क्षमता क्या होती है इसको हम दो तीन तरीके से परिभाषित करेंगे। लेन्स की क्षमता का यहाँ पर हम सूत्र देखने वाले हैं। तो विद्यार्थियों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे लेन्स की क्षमता होती क्या है। तो देखिए, जब किसी लेंस के ऊपर प्रकाश की किरणें आपतित होती है तो वो अपवर्तित हो जाती है, क्योंकि उसके अंदर से आर पार जाएगी। जब प्रकाश की किरणें एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो वो मुड़ जाती है, अर्थात जब लेंस में से भी वो आर पार जाएगी तो प्रकाश की किरणें मुड़ जाएगी। प्रकाश की किरणें क्या हो जाएगी, अपने पथ से विचलित हो जाएगी, मुड़ जाएगी। तो किसी लेंस के द्वारा जो उन प्रकाश किरणों को जो मोड़ने का सामर्थ्य है, उनको मोड़ने की जो क्षमता है, उसी को ही हम लेंस की शक्ति कहते हैं। एक बार देखिए, सुन लीजिए, हम ये जानते हैं कि जब प्रकाश की किरणें एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो वो अपने पथ से विचलित हो जाती है, अपने पथ से मुड़ जाती है। क्लियर? और जब लेंस से भी वो पारगमित होती है, लेंस के आर पार जब वो जाती है तो वो अपने पथ से विचलित हो जाती है, मुड़ जाती है। या तो वो दूर फैल जाएगी या वो मुख्य अक्ष की ओर संकुचित हो जाएगी, अभिसरित हो जाएगी। तो देखिए, किसी लेंस के द्वारा जो आपतित प्रकाश किरणें हैं उनको मोड़ने का जो सामर्थ्य होता है, मोड़ने की जो क्षमता होती है, उसी को ही हम लेंस की शक्ति कहते हैं। यही है लेंस की शक्ति की डेफिनेशन कि लेंस पर प्रकाश की किरणें आपतित हो रही है और उनको वो किस मात्रा में मोड़ रहा है, कितनी क्षम, कितनी ज्यादा, ज्यादा मोड़ रहा है या कम मोड़ रहा है। ज्यादा मोड़ रहा है इसका मतलब उसकी क्षमता ज्यादा है, कम मोड़ रहा है इट मीन्स क्या है, उसकी क्षमता या शक्ति कम है। तो लेंस पर आपतित प्रकाश किरणों को लेंस द्वारा मोड़ने की जो क्षमता होती है उसी को ही हम लेंस की शक्ति या क्षमता कहते हैं। क्लियर? इसे पी से प्रदर्शित करेंगे और इसका जो दूसरे डेफिनेशन है वो भी हम अभी देने वाले हैं। पहले मैं इस डेफिनेशन को आप लोगों के सामने रख देता हूं, पुट कर देता हूं। तो किसी लेंस पर आपतित, किसी लेंस पर आपतित, लेंस पर आपतित प्रकाश किरणों को, प्रकाश किरणों को लेंस द्वारा लेंस द्वारा मोड़ने की क्षमता, या हम कह सकते हैं मोड़ने का जो सामर्थ्य होता है, उसी को ही हम क्या कहेंगे, लेन्स की क्षमता कहते हैं। लेन्स की क्षमता या शक्ति कहते हैं, शक्ति कहते हैं। यह है लेन्स की क्षमता की डेफिनेशन। क्लियर? अब देखिए इसको हम एक सूत्र के रूप में पिरो देंगे, और जो सूत्र है वो एक तो फोकस दूरी पर डिपेंड करता है कि किसी लेंस की फोकस दूरी जितनी कम होगी उसकी क्षमता उतनी ही ज्यादा होगी, मोड़ने की क्षमता उतनी ही ज्यादा होगी। देखो दूसरा तरीका क्या है इसको परिभाषित करने का, कि किसी लेंस की मुख्य अक्ष से एकांक दूरी पर आपतित प्रकाश किरण में जितना विचलन उत्पन्न होता है, जितना विचलन उत्पन्न होता है उसे ही हम लेंस की क्षमता कहते हैं। देखिए मैं यहां पर इसको पुट कर देता हूं कि ये हमारे पास में कोई उत्तल लेंस है। कौन सा लेंस है? उत्तल लेंस है, और इसकी मुख्य अक्ष ये है। ये क्या है? इसकी मुख्य अक्ष, और इस मुख्य अक्ष से कुछ दूरी पर ये कोई प्रकाश की किरण इस मुख्य अक्ष के समांतर आपतित होती है, और हम ये जानते हैं कि मुख्य अक्ष के समांतर आपतित होने वाली जो प्रकाश की किरण है वो फोकस बिंदु से होकर जाएगी। कहां से होकर जाएगी? फोकस बिंदु से होकर गुजरती है। तो यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस है वो फोकस दूरी कहलाती है। और देखो यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस है, दोनों इनके बीच की जो डिस्टेंस है मुख्य अक्ष और आपतित प्रकाश किरण के बीच की दूरी को मैंने यहां पर किससे पुट कर दिया? एच से पुट कर दिया। ये तो हम जानते हैं कि मुख्य अक्ष के समांतर आपतित होने वाली प्रकाश की किरण कहां से जाएगी? फोकस बिंदु से जाएगी। अब देखो इस प्रकाश किरण के अंदर जो विचलन उत्पन्न होता है वो है थीटा। ये कोण थीटा, तो ये एंगल भी कितना होगा? थीटा होगा। अब मेरी बात को सुनना आप, इसकी दूसरी डेफिनेशन क्या है लेंस की क्षमता की, कि मुख्य अक्ष से एकांक दूरी पर, मुख्य अक्ष से एकांक दूरी पर आपतित प्रकाश किरण में उत्पन्न विचलन। यदि हम इस दूरी को जो एच हमने ली है, ये जो दूरी हमने ली है मुख्य अक्ष से, इसको एकांक ले लें, एकांक का मतलब क्या है, एक मीटर ले लें, तो इसके अंदर उत्पन्न विचलन, देखो जानी तो यहां से चाहिए थी बट ये मुड़कर इधर से जा रही है, तो ये अपने मूल पथ से थीटा कोण पर घूम गई तो इसमें कितना विचलन उत्पन्न हुआ, थीटा। मूल पथ से जो नई जो दिशा बनी है उसके बीच का जो एंगल होता है उसको हम विचलन कह रहे हैं। तो ये जो विचलन थीटा है, इस थीटा को ही हम क्या कहते हैं, लेन्स की शक्ति या लेन्स की क्षमता कहते हैं। वैसे ये डेफिनेशन आप लोगों को ध्यान में रखनी है, यही है इसकी मूल डेफिनेशन। हम इसको एक सूत्र के रूप में पिरोने के लिए ये दूसरे तरीके से परिभाषित करें। हालांकि ये डेफिनेशन भी गलत नहीं है, बट थोड़ी सी जटिल समझ सकते हैं। तो दूसरी डेफिनेशन क्या है कि किसी लेंस की मुख्य अक्ष से एकांक दूरी पर, किसी लेंस की मुख्य अक्ष से एकांक दूरी पर, एकांक दूरी पर आपतित होने वाली, आपतित होने वाली प्रकाश किरण, होने वाली प्रकाश किरण में उत्पन्न विचलन, उत्पन्न विचलन लेन्स की क्षमता या शक्ति कहलाता है। लेन्स की क्षमता या शक्ति कहलाता है। तो ये इसकी दूसरी डेफिनेशन हो गई है विद्यार्थियों। क्लियर? अब देखिए इस डायग्राम की सहायता से, इस डायग्राम की सहायता से हम इस शक्ति को परिभाषित करेंगे। आप लोग यहां से देखेंगे कि हमने h दूरी पर प्रकाश किरण को आपतित करवाया है, जिसमें थीटा कोण का विचलन उत्पन्न हो गया। ये कोण यदि थीटा तो ये एंगल भी कितना रहेगा, थीटा रहेगा। O से F तक की जो डिस्टेंस है वो स्मॉल f है, जिसे हम फोकस दूरी कह रहे हैं। इस लेंस की फोकस दूरी स्मॉल f है और मुख्य अक्ष से इस आपतित प्रकाश किरण की जो डिस्टेंस है वो स्मॉल h के इक्वल है। क्लियर? इस ट्रायंगल में यहां से देखेंगे चित्र में त्रिभुज से, त्रिभुज को हम चाहें तो इस बिंदु को आप कैपिटल एम नाम दे दीजिए। तो यहां से आप देखेंगे चित्र में त्रिभुज एम ओ एफ से, एम ओ एफ से आप देखेंगे टेन थीटा, टेन थीटा बराबर होता है लंब बट्टे में आधार के, तो लंब बट्टे में आधार तो देखिए थीटा के सामने वाली भुजा होती है लंब है, तो ये थीटा, इसके सामने वाली भुजा है एच, तो ये हो गया लंब है, तो एच हो गया, बट्टे में आधार, आधार हो गया ओ एफ, जो कि स्मॉल एफ है, जो कि कितना है, स्मॉल एफ, क्लियर। और जब ये विचलन बहुत कम उत्पन्न होता है, यदि थीटा बहुत छोटा होता है, तो हम टेन थीटा को थीटा पुट कर सकते हैं। तो देखिए यहां पर आप लोग ध्यान देंगे, यदि थीटा क्या हो, बहुत छोटा हो, थीटा अति अल्प हो, थीटा कैसा हो, अति अल्प हो, तो टेन थीटा को हम क्या पुट कर सकते हैं, थीटा लिखा जा सकता है। तब हमें क्या मिल जाएगा, थीटा बराबर, देखिए टेन थीटा को थीटा हम लिख सकते हैं, तो यहां से इसे टेन थीटा की जगह तो मैंने पुट कर दिया थीटा, ये किसके इक्वल आ गया, एच बट्टे में एफ के, एच बट्टे में एफ के इक्वल आ गया है। अब मैं यहां से परिभाषित करूंगा लेंस की क्षमता को। यदि मुख्य अक्ष से समांतर जो प्रकाश की किरण आपतित हो रही है उसकी डिस्टेंस एकांक है, यहां से यहां तक की दूरी यदि एक मीटर है, तो ये जो थीटा होता है इस थीटा को ही हम शक्ति के इक्वल पुट कर देंगे। तो देखिए लेंस की क्षमता की परिभाषा से यदि, यदि h बराबर एक मीटर, h बराबर कितना है, एक मीटर है, तो थीटा बराबर होगा p के। थीटा किसके इक्वल होगा, p के इक्वल होगा, लेंस की क्षमता के इक्वल होगा। क्लियर। अब देखिए तो यहां से इस इक्वेशन, ये जो समीकरण है वो हमारे पास में क्या आ जाएगा, p theta की जगह p और इस h की जगह मैं पुट कर दूंगा एक, तो p बराबर हमारे पास में आ गया है एक बट्टे में f। p बराबर क्या आ गया, एक बट्टा f प्राप्त हो चुका है। अर्थात जो लेंस की क्षमता होती है वो फोकस दूरी के व्युत्क्रम के बराबर होती है। तो फोकस दूरी के, किसी लेंस की फोकस दूरी का व्युत्क्रम लेंस की क्षमता कहलाता है। तो एक डेफिनेशन हमारे पास में यहां पर और प्राप्त हो चुकी है। देखिए क्या है कि किसी लेंस की, किसी लेंस की फोकस दूरी का व्युत्क्रम, फोकस दूरी का व्युत्क्रम, फोकस दूरी का व्युत्क्रम हो गया एक बटा एफ। क्लियर। व्युत्क्रम लेंस की क्षमता कहलाता है, लेंस की क्षमता कहलाता है। क्लियर।
देखिए जो फोकस दूरी है ये एक दूरी ही है और इसका जो स्टैंडर्ड मात्रक है वो मीटर होता है। तो जो पी का मात्रक होता है वो एक बटा मीटर होता है, जिसे हम डायप्टर कहेंगे। जिसे क्या कहा जाएगा, इसका मात्रक भी आप लोगों को ध्यान में रखना, इसका मात्रक डायप्टर होता है, बार बार यूज में आता है। और कई बार क्या करते हैं, मीटर को डायप्टर में कन्वर्ट करते समय बड़ी त्रुटि कर देते हैं, क्योंकि जो फोकस दूरी है मोस्टली आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चंस के अंदर सेंटीमीटर में दी हुई होगी। पहले आप उसे मीटर में कन्वर्ट करें, मीटर में यदि आप कन्वर्ट कर देते हैं तब जो पी का मात्रक होगा वो डायप्टर आएगा। क्लियर? तो देखिए पी का मात्रक क्या होता है, पी का मात्रक वही होगा जो एक बट्टा एफ का मात्रक होगा। एक बट्टा एफ का मात्रक, एक बट्टा एफ का मात्रक हो गया एक बट्टा मीटर, और इसे हम कहते हैं डायप्टर। इसे क्या कहा जाएगा, डायप्टर कहा जाएगा। कैपिटल डी से इसको हम पुट करेंगे, कैपिटल डी से इसको पुट किया जाएगा। ये भी आप लोग ध्यान में रखेंगे कि किसी लेंस की जो क्षमता या शक्ति होती है उसका मात्रक होता है डायप्टर, डी से पुट करते हैं, एक बट्टा मीटर के बराबर होता है। क्लियर? अब देखिए कुछ महत्वपूर्ण बातें भी मैं आप लोगों के सामने यहाँ पर रख देता हूं कि जैसे हम बात करें किसी लेंस की, तो जो उत्तल लेंस है वो मुख्य अक्ष के समांतर आपतित होने वाली प्रकाश किरण को मुख्य अक्ष की ओर मोड़ देता है, उसको हम कहते हैं अभिसरित करना। एक जगह इकट्ठा करता है, अभिसरित करता है। क्लियर? और जो अवतल लेंस होता है वो क्या करता है, जो प्रकाश की किरणें मुख्य अक्ष के समांतर आपतित होती है उनको फैला देता है, अपसरित कर देता है। तो जो उत्तल लेंस है इसकी फोकस दूरी होती है धनात्मक, अवतल लेंस की फोकस दूरी होती है ऋणात्मक। तो जिसकी फोकस दूरी धनात्मक तो उसकी लेंस की क्षमता भी धनात्मक होगी। तो यहां पर फोकस दूरियां भी धनात्मक और ऋणात्मक होगी। तो देखिए यहां पर आप लोग, मैं यहां से अभी इनको हटा देता हूं ये डेफिनेशन को, और थोड़ी सी कुछ महत्वपूर्ण जो बातें हैं वो मैं आप लोगों के सामने रख देता हूं। देखिए पहली महत्वपूर्ण बात तो यही है कि जो उत्तल लेंस और अवतल लेंस है इनकी फोकस दूरियां धनात्मक ऋणात्मक होती है। तत्पश्चात जो लेंस की क्षमता है वो भी धनात्मक ऋणात्मक हो सकती है, धनात्मक ऋणात्मक होगी। तो यहां पर ध्यान देंगे, उत्तल लेंस जिसकी फोकस दूरी होती है धनात्मक, तत्पश्चात इसके लिए जो शक्ति है वो भी कैसी होगी, धनात्मक होगी। तो देखिए ध्यान देंगे आप लोग यहां पर उत्तल लेंस के लिए, उत्तल लेंस के लिए उत्तल लेंस के लिए एफ होगा धनात्मक, एफ कैसा होगा? धनात्मक होगा, तो या जिससे पीबी कैसा होगा? धनात्मक होगा। क्लियर? एफ धनात्मक तो पीबी धनात्मक। फिर देखिए अवतल लेंस की यदि मैं बात करूं तो अवतल लेंस प्रकाश किरणों को फैला देता है, अपसरित कर देता है, उसकी फोकस दूरी ऋणात्मक ली जाती है। कैसी होगी? फोकस दूरी ऋणात्मक होगी। और जब फोकस दूरी ही ऋणात्मक है, एफ ऋणात्मक तो पीबी कैसा होगा? ऋणात्मक होगा। क्लियर? तो पीबी कैसा होगा? ऋणात्मक होगा। यहां तक आप लोगों को समझ में आ जाना चाहिए। अब देखिए हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में, थोड़ा सा और देखिए हमने लेंस निर्माताओं का सूत्र इससे ठीक पहले देख लिया है। Lens maker formula, lens maker formula क्या है? देखिए लेंस मेकर सूत्र, लेंस मेकर सूत्र क्या है? एक बट्टा एफ बराबर होता है N two one minus one, एक बट्टे में आर वन माइनस में एक बट्टे में are to, ये फॉर्मूला होता है। एक बट्टा एफ बराबर N two one minus one into एक बट्टा आर वन माइनस एक बट्टे में are to. Then यहां से देखिए एक बट्टे एफ के स्थान पर हम क्या पुट कर देंगे? पी पुट कर देंगे। तो उस लेंस की जो क्षमता है, लेंस की क्षमता या लेंस की शक्ति, क्षमता आप लोग यहां से देखेंगे P बराबर हम पुट कर देंगे N two one minus one, one upon में आर वन माइनस वन अपॉन में are to, ऐसे पुट किया जा सकता है। ये हमारे पास में लेंस की क्षमता का एक अन्य फॉर्मूला आ गया है। हालांकि आप लोग यही ध्यान में रखें, इससे आप लेंस की शक्ति या क्षमता को परिभाषित भी कर सकते हैं। फोकस दूरी का व्युत्क्रम लेंस की क्षमता या शक्ति कहलाता है। क्लियर? तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो जिसमें आपने देखा कि लेंस की शक्ति या क्षमता क्या होती है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद दोस्तों।